हेलो दोस्तों, मेरा नाम है नवीन और स्वागत है आपका हमारे एक और वीडियो में, जिसमें हम लोग रोज़ाना देखते हैं Daily fitter mcq. आज का क्लास है हमारा डे फोर। अगर आप इस एमसीक्यू का पीडीएफ चाहते हैं तो इसके लिए आप हमारे Telegram ग्रुप से जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन पे है, या आप Telegram के सर्च पैनल में भी सर्च कर सकते हैं हमारा चैनल tech vision. तो जल्दी से जुड़ जाइए और एमसीक्यू का फ़ायदा उठाइए, और बाकी जितने भी फ्रेंड हैं उनके साथ भी इस एमसीक्यू को शेयर कर दिए जल्दी से। तो चलिए शुरू करते हैं बिना देरी किए हुए हमारा आज का ये पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है हमारा, भारतीय मानक विनिर्देशों के अनुसार निर्देशित cast iron F G two hundred का अर्थ क्या होता है? ये क्वेश्चन आपको लखनऊ मेट्रो रेल में मेंटेनर फिटर दो हज़ार सोलह में पूछा गया है। तो भारतीय मानक विनिर्देशों के अनुसार निर्देशित cast iron F G two hundred का अर्थ पूछा गया है। ऑप्शन है कार्बन कंटेंट दो परसेंट, वाइट कास्ट आयरन जिसकी B H N two hundred हो, ग्रे कास्ट आयरन जिसकी maximum compressive strength two hundred newton per M M square हो, या ग्रे कास्ट आयरन जिसकी minimum tensile strength two hundred newton per M M square होती है। यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी जो है B H N, B H का फुल फॉर्म होता है ब्रिनेल हार्डनेस नंबर, जो कि हार्डनेस को रिप्रेजेंट करने का एक सिंबल है, एक यूनिट है, समझ सकते हैं बी एच एन, यानी फुल फॉर्म होता है ब्रिनेल हार्डनेस नंबर। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि एफ जी टू हंड्रेड का अर्थ होता है कि ग्रे कास्ट आयरन जिसमें मिनिमम टेंसाइल स्ट्रेंथ, तनाव जो स्ट्रेंथ होता है मजबूती चेक करने का, वो दो सौ newton force per M M square पे होना चाहिए। चलते हैं next question, question number two, class A type के अग्नि के लिए ईंधन क्या है? ये क्वेश्चन आपका इसरो इसरो के टेक्नीशियन बीच कारपेंटर दो हज़ार सोलह में पूछा गया है। तो क्लास ए टाइप के अग्नि के लिए ईंधन क्या है? तो जल्दी से कमेंट में बताइए। ऑप्शंस है गैस और द्रवित गैस, ज्वलनशील एवं द्रवणीय ठोस, कास्ट कपड़ा या कागज, fire in electrical equipment and metal fire. तो क्लास ए जो होता है उस आग के लिए जो ज्वलनशील पदार्थ यानी कि ईंधन होता है वो होता है ठोस, यानी कि हमारा होगा ऑप्शन नंबर सी। काष्ठ, कपड़ा, कागज ये सारे हमारे क्लास ए के ईंधन में आते हैं। इसे आप आसानी से याद कर सकते हैं। हमारा जो आग होता है वो चार कैटेगरी में बांटा गया है, A B C D. A में आपका ठोस यानी कि सॉलिड ईंधन वालों को रखा गया है, किसी सॉलिड में किसी ठोस में आग लगती है वो क्लास ए का आग होता है। बी लिक्विड, सी गैस और डी जो होता है मेटल में लगने वाले यानी कि धातु में लगने वाले आग को क्लास डी में रखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number three, class A अग्नि के लिए शामकों के प्रकार, यानी क्लास ए का जो आग होता है उस आग को बुझाने के लिए कौन सा फायर एक्सटिंग्विशर का प्रयोग किया जाता है? तो जल्दी से कमेंट में बताइए। ऑप्शंस है जलपूरित शामक, फोम या ड्राई पाउडर या कार्बन डाइऑक्साइड, विशिष्ट पाउडर या हेलन कार्बन डाइऑक्साइड, शुष्क पाउडर एवं वाष्पित द्रव यानी कि कार्बन टेट्राक्लोराइड जिसे भी कहते हैं सी टी सी। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा option number A. Class A ठोस वस्तुओं में लगती है जिसे हम लोग पानी से आसानी से बुझा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, विद्युतीय कार्य करते समय सुरक्षा मानक के रूप में कौन से सूचना पट का प्रयोग किया जाना चाहिए? यानी कि बिजली के बिजली से संबंधित आप किस कोई कार्य कर रहे हो तो उस उस समय कौन सा आप सूचना पट का उपयोग करेंगे। ऑप्शंस है अत्यधिक गर्म संपर्क में ना आए, अत्यधिक खतरनाक या सख्ती से निषिद्ध क्षेत्र या गर्म गर्म स्पर्श ना करें, गर्म वस्तुओं को स्पर्श ना करें। तो इसमें सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, अत्यधिक खतरनाक हो सकता है जहाँ पे आप काम करते हैं, क्योंकि गर्म वस्तुओं को छूना ना छूना वो तो आपका गर्म जगह किसी भट्टी पे काम कर रहे हो तो वो होगा। सख्ती से निषिद्ध क्षेत्र यानी कि आप किसी प्रतिबंधित क्षेत्र में ना जाएं, ये सूचना पत्र आपके लिए काम नहीं आएगा उस समय। गर्म वस्तु को स्पर्श ना करें ये भी नहीं, तो आंसर सही होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव, निर्मुक्त ऊर्जा का मापन खालिस्तान की सहायता से किया जाता है। ये क्वेश्चन भी आपका इसरो डीजल मैकेनिक दो हज़ार सोलह में पूछा गया है। ऑप्शन है एनर्जी मीटर, थर्मोमीटर, कैलोरीमीटर या एनेमोमीटर। तो इसका सही आंसर होगा आपका कैलोरीमीटर। कैलोरीमीटर से हम लोग ऊष्मा का मापन करते हैं।
हम लोग थर्मोमीटर, यहाँ पे बहुत सा बहुतों के दिमाग में यहाँ पे थर्मोमीटर आ, आ रहा होगा, लेकिन थर्मोमीटर से हम लोग टेम्परेचर मापते हैं, यानी कि तापमान। तापमान और ऊष्मा में अंतर होता है। ऊष्मा आपका एक तरह का एनर्जी है, लेकिन टेम्परेचर जो होता है वो किसी वस्तु के हॉटनेस और कोल्डनेस का जो हॉटनेस या कोल्डनेस होता है उसे हम लोग टेम्परेचर कहते हैं। नेक्स्ट है हमारा question number six, class A fire consist of fire due to. Class A का फायर जो होता है वो किस में होता है? ये क्वेश्चन हमने पहले देख रखा है जो हिंदी में था। तो यहाँ पे सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि वुड, लकड़ी में लगने वाला आग, यानी कि ठोस में लगने वाला आग जो होता है वो हमारा क्लास ए का फायर होता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सेवन, निम्न में से कौन दुर्घटना की रोकथाम में सहायक है? ये पूछा गया है क्वेश्चन आर आर बी L P दो हज़ार एक में। तो दुर्घटना की रोकथाम के लिए आप कौन सा यहाँ पे सहायक है? ऑप्शन है स्वचालित सुरक्षा गार्ड, इंटरलॉक सुरक्षा गार्ड, ट्रिप सुरक्षा गार्ड या उपरोक्त सभी। तो यहाँ पे इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त सभी। यहाँ पे सभी सुरक्षा के लिए आपके लिए सहायक है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर आठ, निम्न में से कौन औद्योगिक खतरे एवं दुर्घटना के कारण बनते हैं? ऑप्शंस है शोर व कंपन, खराब लाइट व खराब वायु आवागमन के कारण, ऑप्शन सी ऊर्जा तथा आर्द्रता के कारण, ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो सही होगा ऑप्शन नंबर डी, सभी के कारण हमारा यहाँ पे औद्योगिक खतरा या तो दुर्घटना बनने आ, होने की संभावना बनी रहती है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर नाइन, भारतीय बॉयलर अधिनियम उन्नीस सौ तेईस लागू होता है। क्वेश्चन आपको पूछा गया है आपका एम ओ जी डी में duck L T D limited fitter दो हज़ार सत्रह में हाल ही में पूछा गया क्वेश्चन है। तो ऑप्शन है इसका उन्नीस सौ तेईस अधिनियम लागू होता है सभी बॉयलर पर, सौ लीटर से अधिक क्षमता के बॉयलर पर, हज़ार लीटर से अधिक क्षमता के बॉयलर पर या नन ऑफ the above, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, सौ लीटर से अधिक किसी भी बॉयलर पे ये अधिनियम बॉयलर भारतीय बॉयलर अधिनियम उन्नीस सौ तेईस लागू होता है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर दस, जो कि आज का लास्ट क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन आपको पूछा गया है military engineering service fitter tradesman दो हज़ार पंद्रह में।
नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सी युक्ति सुरक्षा को प्रोत्साहित करने के लिए प्रयोग की जाती है? ऑप्शंस हैं अत्यधिक जुर्माना लगाना, प्रचार वाक्यों का लिखना, कार्य रोक देना या उपरोक्त सभी। आपको दुर दुर्घटना सॉरी सुरक्षा को प्रोत्साहित करने के लिए कौन सा कदम आप उठाइएगा? जुर्माना ज़्यादा लगा दीजिएगा, प्रचार वाक्य वहाँ पे प्रचार को सुरक्षा से संबंधित प्रचार वाक्य लिख वहाँ पे आप लिखाइएगा दीवार पे, या कार्य को रोक दीजिएगा, या उपरोक्त में से सभी। तो सही या इसका सही सटीक आंसर है ऑप्शन नंबर बी, वहाँ पे सुरक्षा के नियमों को दीवार पे या किसी ये पे आपको लिख देना चाहिए। तो आज का क्वेश्चन ऑफ the day है जो कि आपको कमेंट बॉक्स में आपको बताना है। तो ये जो क्वेश्चन है आप जल्दी जल्दी कमेंट कीजिए, इसका आंसर क्या होगा। आग को निम्न में से कितने वर्गों में बांटा गया है? एक, दो, तीन या चार। और पिछले क्लास का हमारा previous question of the day था, कारखाना कानून उन्नीस सौ अड़तालीस भाग तेईस के अनुसार कौन सी मशीन एक खतरनाक मशीन नहीं है? तो इसका सही आंसर होगा option number D, grinding machine जो है हमारा इस अधिनियम के तहत खतरनाक मशीन की श्रेणी में नहीं आता है। तो दोस्तों ये था हमारा आज का क्लास। क्लास कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइए। अच्छा लगा तो लाइक करें और शेयर करें, और चैनल में पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल वाले घंटी को भी प्रेस कर लीजिए। तो मिलते हैं अगले नए एम सी क्यू में, तब तक के लिए जय हिंद।